हेलो फ्रेंड, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। तो कैसे हैं आप सब लोग? I hope कि आप लोग सब सही होंगे। तो हम जैसे कि इरिगेशन का आज पार्ट टू है, तो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये सब्जेक्ट है UKPSC JE के लिए। आपको पता होगा कम से कम हंड्रेड मार्क्स का यहाँ पे UKPSC JE में, यानी कि हंड्रेड क्वेश्चन आपके पास देखने को मिल जाएगा, यानी कि टू हंड्रेड मार्क्स का आपके पास ये इरिगेशन आने वाला है। जनरली बता दूँ आपको, ये हमने कितने मार्क्स का, टू हंड्रेड मार्क्स का ही रहने वाला है, ठीक है। इरिगेशन का मात्र एकमात्र ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको सेलेक्ट करा सकता है, ओके। इसके जितने ज़्यादा क्वेश्चन कर सकते हो आप कर लीजिए और हमारे साथ रहिए, एक हज़ार प्लस क्वेश्चन हम इसमें कर ले जाएंगे, ओके। तो ये आपके पास आज मैं फिफ्टी क्वेश्चन लाया हूँ, इसमें अप्रॉक्स फिफ्टी क्वेश्चन रहेंगे इसमें। तो इसमें आप ये देखना कि मैं इसको टेस्ट सीरीज़ की तरह लेके आया हूँ, ठीक है। इसमें ज़्यादा डिटेल नहीं होगा, डायरेक्ट क्वेश्चन और आंसर होंगे। आप इसमें देखना कितना स्कोर कर पा रहे हैं और उस कमी को दूर करिए, ओके। तो हम इसी के लिए रिगार्डिंग हम इसको लेकर आए हैं। तो देखिए, जिसने भी सब्सक्राइब नहीं करा पहले तो सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर लीजिए, ओके। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हमारे पास सीरीज़ रहने वाली है इरिगेशन इंजीनियर की, जो हमारे पास आज फिफ्टी क्वेश्चन यानी कि इरिगेशन इन इट्स मेथड वाली चैप्टर वो कंप्लीट कर लेंगे। फिर हम करेंगे दूसरी, हम सॉइल मॉइस्चर एंड रिलेशनशिप वाला चैप्टर उठाएंगे, उसके एमसीक्यू करेंगे लगभग लगभग सौ से डेढ़ सौ एमसीक्यू। देखिए एक चैप्टर के सौ से डेढ़ सौ एमसीक्यू कर लोगे तो कोई भी ऐसा चैप्टर नहीं बचेगा आपके पास जो आप नहीं कर पाओगे, पेपर में इजीली कर पाओगे। और इसको देखने के बाद अपनी थ्योरी जरूर पढ़िए, ओके। तो स्टार्ट करते हैं हम। The canal which can irrigation only one sided, जब भी एक साइड में आपके पास, एक साइड में आपके पास सिंचाई करी जाती है उसे क्या बोला जाता है? उसे बोला जाता है कंटूर कैनाल बोला जाता है, ठीक है। और कंटूर कैनाल हम कहाँ पे जनरली यूज़ करी जाता है? ये हमारे पास यूज़ करी जाती है हिली एरिया में, हमारे पास सबसे ज़्यादा यूज़ करी जाती है कंटूर कैनाल को। जो इरिगेशन ये स्टीप रोडिंग यानी कि स्टीप रोलिंग आप बोल सकते हैं, उसमें हम यूज़ करा जाता है। रिज कैनाल को वाटर सेट कैनाल भी बोला जाता है जो, और साइड स्लोप कैनाल कभी-कभी पूछ लेता है, तो यहाँ पे हम साइड स्लोप कैनाल में ये राइट एंगल कैनाल भी होती है, ओके। तो हम इसमें यूज़ करा जाता है। क्वेश्चन टू की बात करें, the loss of water caused by leaves, leaves of the growing vegetarians is called. Leaves से बोल रहा है, ठीक है। पेड़ों से, पेड़ों से क्या होता है? ट्रांसपिरेशन, ठीक है। पेड़ों की पत्तियों से क्या होता है? ट्रांसपिरेशन। जो पानी का लॉस होता है पेड़ों के पत्तियों से, उसे क्या बोला जाता है? ट्रांसपिरेशन। इवेपोरेशन आपको पता होगा, जो क्या होगा, लैंड से, लैंड में जो पानी होगा आपके पास वो इवेपोरेट हो जाएगा, तो इवेपोरेशन बोला जाता है उसको। क्वेश्चन नंबर थर्ड की बात करें, when a water table is within the root zone depth and is determined to the plant life the land is said to be, उसको क्या बेसिन फ्लडिंग, वाटर लॉक्ड क्या बोला जाता है, ओवर या सुपर सैचुरेटेड।
तो उसको जो बोला जाता है आपके पास, देखिए क्या बोला क्वेश्चन में, when a water table within the root zone depth is determined the plant life the land is said to be. उसका जो करेक्ट आंसर होता है वाटर लॉक्ड। वाटर लॉक्ड क्या होता है हमारे पास, एक बात बता देते हैं आपके पास, जो भी हमारे पास हमने प्लांट को यहाँ पे लगाया है तो यहाँ पे जो पानी इकट्ठा हो जाता है उसे हम क्या कहते हैं, वाटर लॉक्ड हो जाना, ठीक है। Well irrigation is most suitable या फिर यूजफुल वेयर। वेल इरिगेशन आपको पता होगा, एक्यूफर और अनकन्फाइंड में हम इसको पढ़ते हैं। अनकन्फाइंड और कन्फाइंड एक्यूफर आपको पता होगा। कन्फाइंड एक्यूफर क्या होता है, जिसके नीचे वाली लेयर को फिक्स कर देते हैं, ऊपर वाली लेयर को फिक्स नहीं करते। और अनकन्फाइंड में क्या होता है, दोनों लेयर को फिक्स कर दिया जाता है यहाँ पे, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा ए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। The main disadvantage of well irrigation is, जो मेन डिसएडवांटेज होता है जो वेल इरिगेशन का क्या होता है, वो आपके पास क्या creation of water logging, water logging का बन जाना नहीं, ठीक है। Lowering of ground water table, हाँ जी ये बिल्कुल सही है। तो डिसएडवांटेज, मेन डिसएडवांटेज हमारे पास क्या होता है, lowering of ground water table. और देखिए consumption of electric power, electric power तो हमारे पास बनाता ही नहीं ना वेल, ठीक है। Presence of impurities in water नहीं, और वाटर लॉगिंग भी नहीं होने देता है। तो इसका आंसर बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और हाँ, जिसको भी ये पीडीएफ चाहिए हमारे पास व्हाट्सएप नंबर पे मैसेज कर देना, पीडीएफ मिल जाएगी ये वाली, ठीक है। The method of irrigation used for orchard is, orchard हमारे पास यानी कि बगीचे में कौन सी मेथड, बेसिन फ्लडिंग का यूज़ किया जाता है। A special type of irrigation scheme somewhere in between inundation, क्या बोला है इनंडेशन, ठीक है याद रखना, and type of permanent type irrigation is called. तो ये होता है हमारे पास बंधारा इरिगेशन, ठीक है। बंधारा इरिगेशन में हमारे पास जनरली ये होता है। इसकी डेफिनेशन ही हमारे पास बंधारा की ये बन जाता है। बंधारा इरिगेशन एक स्पेशल टाइप का इरिगेशन स्कीम है जो क्या करता है, इनंडेशन और परमानेंट टाइप ऑफ इरिगेशन के बीच की एक, यानी कि बोल सकते हैं जहाँ पे हम इनंडेशन और परमानेंट टाइप का इरिगेशन हम करा जाता है, ठीक है। तो उसको बंधारा इरिगेशन बोलते हैं। ये हमारे पास UKPSC JE बीस बारह दो हज़ार बीस में पूछा गया था, ठीक है ये क्वेश्चन। अब एक क्वेश्चन एक और होगा इसी टाइप का, पर उसका भी आंसर बंधारा इरिगेशन होगा, ठीक है। In if in the harvest season when the river flow is low which method should be adopt for, तो उसको क्या बोला जाता है हमारे पास, क्या बोल रहा है, harvest season the river flow low with the adopt for low, low level से हमारे पास बोल रहा है। तो क्या डायरेक्ट इरिगेशन स्टोरेज करके लिफ्ट या फिर इरिगेशन ऑफ वेल। तो स्टोरेज इरिगेशन जहाँ पे हमारे पास क्या होती है, पानी की कमी होती है, वहाँ पे हम पानी को स्टोर करके, ठीक है, वहाँ पे हम स्टोर करके फिर हम उसको सिंचाई कर सकते हैं, तो स्टोरेज इरिगेशन वो है, ठीक है। The ratio of the actual irrigated area during a year या फिर during a crop the culturable irrigation area. अब हमारे पास एक फॉर्मूला बन जाता है, इंटेंसिटी आपने पढ़ा होगा, इंटेंसिटी ऑफ इरिगेशन की डेफिनेशन आपने पढ़ी होगी, ओके। तो ये बोला, वही बोला है इंटेंसिटी ऑफ इरिगेशन की डेफिनेशन क्या होता है, रेशियो होता है किस किस का, एक्चुअल, एक्चुअल जो इरिगेशन हो रही है, ठीक है, अपॉन किसका, सीसीए का, कल्चरेबल इरिगेशन एरिया या फिर सीसीए का, ठीक है। तो ये रेशियो ही हमारे पास होता है, तो इंटेंसिटी ऑफ इरिगेशन है इसका correct answer. Which of the following irrigation technique is preferred where area has a irregular topographical. Irregular topographical बोल रहा है, ठीक है, इरेगुलर टोपोग्राफिकल कहाँ पे होता है, स्प्रिंकल इरिगेशन में इरेगुलर टोपोग्राफिकल होता है। स्प्रिंकल इरिगेशन की बात करें हम, हिली एरिया में यूज़ की जाती है, कौन सी फसल की होती है, जैसे हो गया हमारा फ्लावर, कॉफ़ी जिसकी, ठीक है, जिसकी जो रूट होती है जो बहुत कम डेप्थ की होती है, वो जैसे हमारे पास गार्डन में हम स्प्रिंकल इरिगेशन एक फुहारा टाइप का हम लगा देते हैं नोजल, जिसका प्रेशर बहुत हाई होता है, ओके। इसमें लो इन्वेस्टिंग तो नहीं बोल सकते, इन्वेस्ट पाइप वाइप के इन्वेस्टिंग करी जाती है, हाई इन्वेस्टिंग करी जाती है स्प्रिंकल इरिगेशन में। Name of the type of irrigation when a storage weir, अब क्या बोल रहा है हमारे पास, स्टोरेज वियर बोल दिया है, कंस्ट्रक्शन अक्रॉस द रिवर या फिर वाटर स्टोरेज रिजर्वायर या लेक, उसको क्या बोला जाता है, उसको बोला जाता है टैंक इरिगेशन। टैंक इरिगेशन यानी कि हम बोल सकते हैं टैंक मतलब आप कभी आपने देखा होगा जब डैम आपने पढ़ा होगा तो ये पीछे की चीज़ क्या बोला जाता है, इसको रिजर्वायर बोला जाता है, ओके। तो एक टैंक इरिगेशन वहाँ पे टैंक बना दिया जाता है स्टोर करने के लिए, ठीक है। यानी कि हम एक बात बोल सकते हैं, हम जैसे, जैसे आपने डैम देखा होगा, उसको तो अभी छोड़िए, मैं एक बात और बता दूँ आपको। जैसे ही आप मान लीजिए कि आपके पास पानी आ रहा है तो यहाँ पे मिट्टी का एक, एक आपका मिट्टी का मेड़ा बना देते हैं पानी को रोकने के लिए, ठीक है। पानी को रोकने के लिए फिर यहाँ से आप क्या करते हैं, पाइप ले जाते हैं अपने पास सिंचाई करने के लिए, ठीक है। खेत आपके पास हो गए हैं, फील्ड हो चुके हैं, सिंचाई करने के लिए पाइप ले जाते हैं। यही हमारे पास क्या होता है, इसको टैंक इरिगेशन या फिर मड इरिगेशन भी बोला जाता है। मिट्टी के डैम टाइप के बना देते हैं, अक्रॉस द वाटर बनाया जाता है, ठीक है।
Water lift by pump to an area whose level is too high for irrigation by flow is known as. तो उसको क्या बोला जाता है? Flow irrigation, high level irrigation, artificial irrigation या फिर लिफ्ट इरिगेशन, जो पंप से हम पंप के द्वारा करते हैं, ठीक है। लिफ्ट किसके कारण, किसके कारण कर रहे हैं? पंप के द्वारा, तो लिफ्ट इरिगेशन इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और पंप कौन सा, कौन सा पंप? सेंट्रीफ्यूगल पंप को हम जनरली यूज़ करते हैं हम इंजीनियरिंग में, ठीक है। सबसे ज़्यादा सेंट्रीफ्यूगल पंप को ही हम यूज़ करते हैं, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा लिफ्ट इरिगेशन, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करते रहिए, जिससे हम मोटिवेट रहते हैं। और आपके पास ऐसी में इरिगेशन, फ्लूइड मैकेनिज्म और हाइड्रोलॉजी तीनों सब्जेक्ट हम ऐसी बना देंगे कि हम तीन से चार महीने में हम परफेक्ट बन जाएँगे। क्योंकि देखिए पेपर टू में आपके पास मार्क्स लाना बहुत ज़रूरी है, पेपर टू में, ठीक है, तीन सौ प्लस मार्क्स ले आएँगे अगर आप साथ देते रहे, ठीक है। The best irrigation method that situate area where scarcity of irrigation water is, तो बेस्ट कौन सी है? तो आपके पास बताया था ड्रिप इरिगेशन बेस्ट है, जिसकी एफिशिएंसी निकल के आती है, आपके पास कितनी एफिशिएंसी निकल के आती है, कम से कम 99% एफिशिएंसी निकल के आती है इसकी ड्रिप इरिगेशन की, ठीक है। फिर उसके बाद पूछ लेगा अगर ड्रिप नहीं होता तो स्प्रिंकल इरिगेशन को आप लगाते हैं, अस्सी परसेंट इसकी एफिशिएंसी निकल के आती है, ठीक है, इरिगेशन की। इस in which of the following irrigation method of loss of water due to evaporation is negligible. अब कौन जहाँ पे हम इवेपोरेशन को नेग्लिजिबल मान लेते हैं वो कौन से, furrow irrigation, sprinkle irrigation, drip irrigation या बॉर्डर इरिगेशन। ड्रिप इरिगेशन को हम एफिशिएंसी जिसकी सबसे ज़्यादा इवेपोरेशन को हम नेग्लिजिबल मान लेते हैं। क्या करते हैं इसमें हम मान लीजिए आपके पास ये आपने फसल बो दी है, ठीक है, फील्ड में, हम क्या करते हैं इस फसल के नीचे एक पाइप लगा देते हैं, ठीक है, ज़मीन के नीचे हम पाइप लगा देते हैं, इसमें होल बना दिया जाता है, डायरेक्ट हम रूट जोन तक हम पानी को सप्लाई करा जाता है, ठीक है। जहाँ पे पानी की दिक्कत होती है हम ड्रिप इरिगेशन वहाँ पे यूज़ करी जाती है। Which of the following has the highest irrigation efficiency, सबसे ज़्यादा एफिशिएंसी कौन देता है? 99% ड्रिप इरिगेशन एफिशिएंसी सबसे ज़्यादा देता है। Irrigation may be defined as the process of, तो क्या, क्या पर्पस है हमारे पास, यानी कि क्या प्रोसेस है इरिगेशन की डिफाइन करने के लिए, तो of supplying water to soil, of for a crop artificial, हाँ जी आर्टिफिशियली हम क्रॉप को पानी दिया जाता है, of harnessing and controlling the natural source of water, हाँ जी ये भी सही है, of controlling the river, river को भी कंट्रोल कर सकते हैं या ड्रेनेज को भी कंट्रोल कर सकते हैं, ऑल ऑफ दिस का करेक्ट आंसर हो जाएगा।
Pick up the correct statement of the following. Gravity water, इसको अच्छे से इंपॉर्टेंट है, ये पेपर में आपके पास दिख सकता है, ठीक है, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। क्या हो जाएगा आपके पास, gravity water is harmful to crop, नहीं ऐसा कुछ आपने पढ़ा नहीं होगा, हार्मफुल ऐसा कुछ नहीं होता। ग्रेविटी वाटर क्या होता है, फ्री वाटर होता है जो डायरेक्टली रूट जोन से भी नीचे चले जाता है। हाइग्रोस्कोपिक वाटर भी हार्मफुल नहीं होता है, ठीक है, ये किसी काम के नहीं होता है। But capillary moisture held in the soil moisture, जो कैपिलरी मॉइस्चर होता है वही हमारे पास पेड़ों के लिए हमारे पास कैपिलरी मॉइस्चर यूज में लिया जाता है। वो क्या होता है, कैपिलरी आपने ग्रेविटी सरफेस टेंशन अगेंस्ट होता है, ग्रेविटी के अगेंस्ट जाता है, ठीक है, यूटिलाइज बाय प्लांट, इसका सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। The flow irrigation is, flow irrigation, irrigation is by वो लिफ्ट, ग्रेविटी, इलेक्ट्रिकल एनर्जी या सबसॉइल। तो जो फ्लो इरिगेशन होता है वो क्या होता है, ग्रेविटी के कारण जो फ्लो होगा वही हमारे पास फ्लो इरिगेशन होता है। In which method the field is divided into a number of long parallel strip. अब आपने देखो स्ट्रिप की बात जहां भी बोल दे स्ट्रिप, ठीक है, ये बीच में आपके पास दो जगहों में फील्ड को डिवाइड कर दिया, ठीक है, यहाँ इन दोनों को क्या बोलता है, स्ट्रिप बोला जाता है। क्या बोला जाता है, स्ट्रिप, लंबे लंबे स्ट्रिप। और इनकी जो वृत्त होती है कितनी ली जाती है, 10 से 20 एम एम ली जाती है, 10 से 20 मीटर, सॉरी 10 से 20 मीटर। और जो हाइट ली जाती है वो 100 से 400 मीटर तक हाइट ले सकते हैं हम इसकी। ओके, तो इसका जो करेक्ट आंसर वो बन जाएगा वो आपके पास बन जाएगा ये into two part of border flooding, इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। Flow irrigation is done from, flow irrigation कहाँ पे, कैनाल में करा जाता है फ्लो इरिगेशन, ठीक है। Which of the following is the statement is are not among the major limitation of sprinkler irrigation. किसकी बात बोल रहा है, स्प्रिंकल इरिगेशन की बात करो भी नहीं, इनमें से नहीं है जो मेजर लिमिटेशन। देखिए strong wind distribution the sprinkler, ये सही है, क्यों, जब हमारे पास फुहारा होता है आपने देखा होगा हवा भी तो चलती है, उसको क्या करता है हमारे पास हवा डिस्ट्रीब्यूट करता है, यानी डिस्टर्ब करता है, ठीक है, डिस्टर्ब करता है हमारे पास। और स्ट्रॉन्ग विंड, तेज हवा चलेगी तो। If required heavy initial investment, हाँ जी पाइप हाइप लगाना जाता है, ठीक है, इन्वेस्टमेंट बहुत ही हाई निकल के आती है। अब minimum the erosion of the soil, ये बिल्कुल भी नहीं होता, जो करेक्ट आंसर बन जाता है सी इसका करेक्ट आंसर बन जाता है। The method of irrigation in which water is lift by mechanical, mechanically lifted, mechanically तो लिफ्ट तो लिफ्ट करके आपके पास इसका correct answer lift irrigation correct answer. Which of the following method is used for supplying water crops sowing is rivers, sorry rows, row में क्या होता है हमारे पास, हमने फिरो मेथड देखा होगा, रो में आपके पास यानी कि डीचेस बना दिए जाते हैं, ठीक है, जिसको कुंड भी बोला जाता है हिंदी में, तो यह आपने बीच बीच में डिचेस बना दिया जाता है या फिर रो की फॉर्म में इसमें पानी आपके पास भर दिया जाता है, यहाँ पे फसल उगाई जाती है, ठीक है। तो इनमें फसल उगा दी जाती है और बीच बीच में क्या करा जाता है, आपके पास पानी भरा जाता है और यहाँ पे फसल जिससे जिसे आपके पास एक और होता है इवोपोरेशन, आपके पास लॉसेस ज़्यादा देखने को मिल जाते हैं, सीपेज लॉसेस भी ज़्यादा देखने को इसमें मिल जाते हैं। तो इसका जो करेक्ट आंसर वो क्या होगा, फिरो मेथड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब बात कर लें हम for spray application the quality quantity to be applied in a field will depend upon क्या pressure, forward speed, number of nozzle सभी हो जाएंगे, ठीक है, ऑल ऑफ this का करेक्ट आंसर हो जाएगा। Irrigation water I to be the land by means gravity flow, gravity के कारण जो फ्लो हो रहा है, which the following is the type of irrigation, तो उसको फ्लो इरिगेशन बोल दिया जाता है, ग्रेविटी के कारण जो भी हो रहा है, ठीक है। डायरेक्ट ग्रेविटी यानी कि स्लो बना जाता है, फ्लो इरिगेशन ही बोला जाता है। With an increase in the supply of irrigation water yield the crop is, तो क्या हो जाती है हमारे पास, अगर आपने ज़रूरत से ज़्यादा पानी दे दिया फसल को, increase the supply of irrigation water, तो क्या हो जाएगी क्रॉप पहले तो बढ़ती है फिर उसके बाद घट जाती है। क्रॉप की जो ग्रोथ होती है पहले बढ़ती है फिर घट जाती है। इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। इसकी पीडीएफ आप हमसे ले सकते हैं 9149302924 में। आप जैसे ही मैसेज करोगे व्हाट्सएप में मैसेज ड्रॉप कर देना, मैं आपको पीडीएफ इसकी दे दूंगा। ओके, आपको लिखने की ज़रूरत नहीं है, आप रिवीजन कर सकते हैं जल्दी से जल्दी। Type of surface irrigation method generally practice in hilly area. Hilly area में कौन सी हम स्प्रिंकल इरिगेशन को यूज़ करा जाता है, आप अभी बताया था हमने आपको। Out of the total liquid water of earth the brackish water, brackish मतलब क्या होता है, सी वाटर। सी वाटर हमारे पास कितना, हमारे पास टोटल टोटल वाटर में से हमारे पास सी वाटर कितना, यानी कि ब्रैकिश वाटर कितना है, मतलब यानी कि सतानबे दशमलव पाँच परसेंट हमारे पास सी वाटर है, ठीक है। सी वाटर कितना सतानवे दशमलव पाँच, तो अब ninety five percent. Which of the following use for inundation, inundation की बात जब भी बोले तो हमारे पास वो फ्लो इरिगेशन में आ जाएगा। अब क्यों आया फ्लो इरिगेशन में हमारे पास, आपने एक सरफेस इरिगेशन एक सब सरफेस इरिगेशन पढ़ा होगा। सरफेस इरिगेशन को भी दो भागों में तोड़ दिया था, ठीक है, एक फ्लो इरिगेशन में तोड़ दिया था और एक लिफ्ट इरिगेशन में तोड़ दिया था। इसे भी आपने दो भागों में तोड़ दिया था, किस किस की, पेरेनियल और इनंडेशन में, ठीक है। इनंडेशन मतलब फ्लड आना, ठीक है, इनंडेशन।
तो ये आपने सब पढ़ लिया होगा। Which of the following is correct statement is sprinkler irrigation का करेक्ट स्टेटमेंट बताना है। क्या ये राइस और जूट के लिए कभी यूज़ नहीं किया जाता? छोटी फसलों के लिए, यानी कि छोटे जिनके रूट होते हैं उन्हें, उन्हीं के लिए स्प्रिंकल इरिगेशन यूज़ करते हैं। It is use for, it is use for soil has very low infiltration rate. नहीं, ये भी लो इन्फिल्ट्रेशन रेट ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। इन्फिल्ट्रेशन इसका हाई होता है, जबकि it best suitable for very light soil. Light soil के लिए इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा, लाइट सॉइल के लिए भी यूज़ करा जाता है इसको, स्प्रिंकल इरिगेशन को। A method of irrigation by which each tree is surrounded up by border to form a pool when water is applied is called. यानी कि बोल रहा है कि वो ट्री की बात बोल रहा है, ट्री में सराउंडेड बाय बॉर्डर, ट्री में क्या होता है, बेसिन, बेसिन इरिगेशन हमारे पास, यानी ऑर्चर्ड, यानी कि बगीचे में जब भी हम इरिगेशन की बात करेंगे तो बेसिन इरिगेशन इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। Lands of climate that are neither, ना ही एरिड है ना ही स्क्रीटी ह्यूमिड है, ना ही हमारे पास एरिड रीजन है ना ही हमारे पास ह्यूमिड रीजन है। एरिड मतलब सूखा, ठीक है, ह्यूमिड मतलब गीला। तो in infers crop can be grow without irrigation is called, उसको क्या बोला जाएगा, सेमी एरिड जोन बोला जाएगा, ठीक है, जो ना ही हमारे पास ज़्यादा सूखा है ना ही हमारे पास ज़्यादा ह्यूमिड में है। A system of irrigation very suitable in tracts where there are number of small river and stream is called. देखिए फिर से आपके पास बांद्रा बंदारा सिस्टम इसका करेक्ट आंसर फिर पूछा गया था आपके पास, ये कितना इंपॉर्टेंट है, UKPSC JE 20 तारीख को पूछ लिया गया था इस बार, ठीक है, 20/12/2020 को, पहले 19 को था, 20 को पूछ लिया इनने। तो इसका करेक्ट आंसर, इसको याद बहुत ही इंपॉर्टेंट है, UKPSC JE के लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। स्मॉल रिवर के लिए आप देख सकते हो, स्मॉल रिवर के लिए इसको यूज़ किया जाता है। In which method of irrigation entire field is divided into number of leveled plot, यानी कि बोल रहा है दो भागों में कब बांट दिया जाता है, यानी कि the entire field is divided into, into number of labelled plot. Label plot में अब इसको बांट जाता है। मान लो आपने क्या करा, लेबल प्लॉट में इसको बांट दिया, ठीक है, बहुत सारे लेबल में आपके पास इसको कर दिया। इसमें आपने मान लिया कोई दूसरी फसल बोई, इसमें कोई दूसरी, इसमें कोई दूसरी, इसमें दूसरी, इसमें दूसरी, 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 इसमें अलग-अलग फसल बो दी है। लेबल में, एक लेबल में आपने डिवाइड कर दिया, तो उसको क्या बोला जाता है, उस, इस फस, इसको बोला जाता है चेक फ्लडिंग बोला जाता है। क्या बोला जाता है, चेक मेथड बोला जाता है, इसी को चेक मेथड बोला जाता है। तो बी इसका करेक्ट आंसर, चेक मेथड इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। For standing crop in standing crop है, इनअंडेशन सैंडी फील्ड है, कौन सी है? Sandy field. The best irrigation is called, तो क्या हमारे पास स्प्रिंकल इरिगेशन, बात करें चेक मेथड, फिरो मेथड या फिर आपके पास ऑल ऑफ तीस हो जाएगा। तो जो भी हमारे पास अभी इन अंडू इन अंडुलेटिंग क्रॉप्स बोले तो स्प्रिंकल इरिगेशन इसका करेक्ट आंसर बन जाता है। The irrigation method where only one fifth, important question है, one fifth to one half यानी कि एक बट्टे पाँच से एक बट्टे दो of land surface by water resulting less evaporation and less ponding of soil is called furrow irrigation method. Direct question बनता है, एक ही हमारे पास फिरो इरिगेशन मेथड ऐसी है जो एक बट्टे पाँच से एक बट्टे दो ली जाती है। ओके, तो और इसका भी हम बता दें तो स्लोप जो रखा जाता है जीरो पॉइंट फाइव परसेंट से क्या वो रखा जाता है, लेस स्लोप रखा जाता है, ठीक है। तो I think zero point five इसका स्लोप रखा जाता है, एक बार आप भी चेक कर लेना। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें इसमें, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है the term of corrugation is associate with which of the following irrigation method. तो उसमें हम फिरो इरिगेशन करते हैं, बेसिन, स्प्रिंकल या ड्रिप। तो उसमें हम क्या करते हैं, जहाँ भी कॉरुगेशन की बात करता है वही फिरो इरिगेशन वहाँ पे की जाती है। Flood irrigation work best on, flood irrigation का कहाँ पे हम सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, जहाँ पे भी हमारे पास क्या होता है फ्लड इरिगेशन, इस फ्लड इरिगेशन लेवल या फिर जेंटल टेरेन करके आप इसको चेक कर लेना एक बार, फ्लड इरिगेशन, ठीक है। जहाँ पर भी I think यही होगा, क्योंकि क्या हो जाता है देखिए ड्रॉट हीट एरिया में हो नहीं सकता, ओके, कोस्टल एरिया में हो नहीं सकता, स्ट्रीम और इन दोनों में थोड़ा कंफ्यूजन है, तो करेक्ट आंसर मेरे हिसाब से तो यही होगा, आप भी चेक कर लेना एक बार। ओके, बस what classification held for water present in soil is normally found. तो हेल्ड मतलब क्या होता है, पानी रुक रहा है, पानी किसमें रुक रहा है अभी बताया था मैं आपको, कैपिलरी वाटर में। Permanent wilting point moisture content for a crop represented by, permanent wilting point ये बात बोल रहा है तो वो होता है आपके पास हाइग्रोस्कोपिक वाटर, हमारे पास परमानेंट वेल्टिंग पॉइंट बोला जाता है, ठीक है।
अगर परमानेंट मेल्टिंग पॉइंट की मैं कुछ बात कर लूँ, इसमें हमारे पास वैल्यू होती है सैंड और क्ले के लिए। किस किस के लिए होती है? सैंड और क्ले के लिए वैल्यू होती है। सैंड के लिए कितनी वैल्यू ली जाती है? दो परसेंट हमारे पास सैंड के लिए, और क्ले के लिए कितनी परसेंट वैल्यू ली जाती है? थर्टी परसेंट हमारे पास क्ले के लिए वैल्यू ली जाती है। Okay, most fertilize soil is, fertilize मतलब जहाँ पे जो उपजाऊ, उपजाऊ, ठीक है, मतलब यानी कि जहाँ पे भी हम फसल बो रहे हैं अच्छी मिट्टी कह सकते हैं, एलुवियल सॉइल इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। The requirement, the requirement of water is the highest for, ठीक है, क्या लीव स्टॉक इरिगेशन, तो इरिगेशन तो इसका correct highest. The requirement of water, water किससे हाईएस्ट, मतलब वाटर की ज़रूरत कब जहाँ पे सबसे ज़्यादा पड़ती है, किसके द्वारा पड़ती है? इरिगेशन के द्वारा ही हमें पड़ती है। खरीफ सीजन, तो गाइस ये ख-, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाएगा यूकेपीएससी में। इसके खरीफ सीजन के आप क्या कीजिएगा, जो जो क्रॉप होती है वो याद कर लेना, ठीक है। जैसे आपके पास राइस होगी, मेज हो गया, बाजरा हो गया खरीफ सीजन की, ठीक है। कब होती है ये? होती है आपके पास जून से अक्टूबर होती है, और आपके पास रबी की भी आप याद कर लीजिएगा। The method of growing crop on running on the site of water ditches of a certain agriculture is fault. अब देखिए मैंने अभी आपको बताया कुंड बनाए जाते हैं बोला था, ठीक है, तो यहाँ पे आपके यहाँ पानी लगा दिया जाता है, डिचेस बना दिए जाते हैं, तो इसी को हम क्या बोलते हैं, फ्लो इरिगेशन बोला जाता है। सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जिसमें हम क्या करते हैं, फ्लो इरिगेशन में हम क्या करते हैं, इसमें हम क्या करते हैं, जैसे आलू की खेती हो गई, प्याज हो गया, लहसुन हो गया, इनको हम बोते हैं, ठीक है। The water table for the water table of underground water generally correspond to water level stream, river, sea, all of this. तो यहाँ पे आपके पास ये ऑल ऑफ दिस इसका करेक्ट आंसर बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, lift irrigation does not include. Lift irrigation को हम इनमें इंक्लूड ही नहीं करते हैं, उसका क्या होगा, किसमें हम इंक्लूड नहीं करते लिफ्ट इरिगेशन का? क्या डून, क्या ड्रिप, डीप ट्यूबवेल, क्या मोट, क्या इनंडेशन ऑफ इरिगेशन। तो इनंडेशन क्या होता है हमारे पास, अभी बताया था मैंने आपको, जो भी फ्लड होता है, फ्लड को इनंडेशन बोला जाता है, यानी कि बाढ़, बाढ़ का पानी, ठीक है, बाढ़ का पानी। तो लिफ्ट इरिगेशन में हम कभी भी इनंडेशन इरिगेशन को यूज़ नहीं करते हैं, यानी कि जब भी हम इंक्लूड नहीं करते तो हमारे पास किसका पार्ट होता है, या आपके पास फ्लो, फ्लो इरिगेशन का पार्ट होता है इनंडेशन, ठीक है।
Method of applying water directly to the root zone of the plant is called check flooding, drip method, furrow method या स्प्रिंकल इरिगेशन। तो देखिए डायरेक्टली रूट जोन में हम अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, प्लांट के, वो कौन सा पानी होता है, वो ड्रिप मेथड हम यूज़ करे जाते हैं। तो डायरेक्टली हम ज़मीन के अंदर हम क्या करते हैं, पाइप को लगा दिया जाता है, जहाँ से हम होल बना के इसमें पानी को सप्लाई करते हैं, ओके, डायरेक्ट रूट जोन में। तो गाइस हमारे क्वेश्चन ख़त्म हो चुके हैं, आई थिंक फिफ्टी क्वेश्चन ये थे, ओके। तो अगर आपके पास, अगर देखिए अभी भी आपके पास फाइव मंथ एग्ज़ाम को होने होने के लिए बचे हैं, फाइव मंथ, ठीक है। UKPSC JE की बात कर रहा हूँ, यूकेपीएससी, ठीक है। तो और टीएचडीसी भी आपके पास देखने को मिल जाएगा कब, अप्रैल में, अप्रैल में आपके पास टीएचडीसी का पेपर कंडक्ट होने वाला है, तैयारी कर लीजिए। और ड्राफ्टमैन का भी यहाँ पे आयोग ने सीधे सीधे मैसेज कर दिया था, मैंने बताया भी है वीडियो में, बट मैंने ये नहीं दिखाया कि उसका उनका मेल, ठीक है। तो हमें पता चला है कि क्योंकि कई लोगों ने मेरे को भेजा था कब होगा करके। तो जिसने भी अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा वो कर लीजिए, और जो पीडीएफ चाहिए 9149302924 में आप मैसेज करके पीडीएफ भी इसकी ले सकते हैं, ठीक है। मांग लेना आप मैसेज करके इसकी पीडीएफ चाहिए करके, ओके गाइस। तो ज़्यादा से ज़्यादा अगर वीडियो अच्छी लगती है तो शेयर करें, लाइक करें एंड सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइए guys. Bye bye, thank you and take care.